smart city, smart smart व्यक्ति, smart city, smart mobile phone, सब कुछ smart. और ये मोदी जी के और देखे गए सपनों में से एक सपना है, जो देश के 100 शहरों को smart city बनाना चाहते हैं। पर क्या आज की तारीख में हमारे लिए संभव है? जो smart city बनाने के लिए लाखों करोड़ रुपया जिसकी जरूरत है, आवश्यकता है, उसकी जर, ये हम कर पाएंगे क्या? देश कर पाएगा क्या? मैं तो मानता हूं कि जो हमारे वर्तमान शहर हैं, अगर इन्हीं शहरों को साफ सुथरा कर लिया जाए, इन्हीं शहरों में सुरक्षा व्यवस्था दुरुस्त कर दी जाए, इन्हीं शहरों में जो वाहनों की व्यवस्था है, ट्रैफिक की व्यवस्था है, वो सही कर दी जाए, इन्हीं शहरों में बिजली की व्यवस्था, पानी की व्यवस्था, रोजगार की व्यवस्था, शिक्षा की व्यवस्था, अगर यही सब कुछ सही कर दिया जाए तो इससे ज्यादा और smart की हमें जरूरत क्या है आज की तारीख में? देश में smart city की नहीं, अच्छे शहरों की जरूरत है और जो वर्तमान में है उन्हीं को ठीक करने की हमें जरूरत है। और smart city से फायदा किसको होगा? कभी सोचा है आपने? बड़े बड़े नाम ऐसे गिना दिए जाते हैं, लोग उसी में बहकावे में आ जाते हैं और सोचते रहते हैं हाँ यार बढ़िया होगा कुछ ना कुछ, पर फायदा किसको होगा इसका आकलन भी हमें कर लेना जरूरी है। smart city का मतलब यह है कि ऐसा शहर जहां पे गंदगी का नाम निशान ना हो, जहां पे सड़कें इतनी साफ सुथरी हों कि धूल जरा भी कहीं भी दिखाई ना दे। smart city का मतलब है कि जहां बिजली की पूरी अच्छी तरह से व्यवस्था हो। smart city का मतलब है जो शहर बिल्कुल अत्याधुनिक शहर हो, जहां शिक्षा की व्यवस्था बहुत बढ़िया हो, जहां सब कुछ अपने आप चलता हो, डिजिटल इंडिया के डिजिटल डिजिटलाइजेशन जिसको पूरी तरह से कर दिया गया हो जिसका, और सब कुछ ऑटोमेटिक तरीके से चले, ऐसा शहर। और ऐसे शहर को बचाने बसाने के लिए आपको नई जगह चाहिएंगी, नए स्थान चाहिएंगे, वहां पर यह बसाया जाएगा। और इसमें लाखों करोड़ रुपए जो होंगे उसमें ठेका किसको दिया जाएगा? अगर smart city है तो smart बिजली भी होगी, smart मोबाइल वो भी फैसिलिटी भी होगी, smart बिल्डिंग भी होंगी। इन सबका कंस्ट्रक्शन का जो वो है ठेका किसको दिया जाएगा? इनको बनाने का ठेका किसको दिया जाएगा? सब अमीरों को, अडानी को, अंबानी को, बड़े बड़े उद्योगपतियों को, बड़े बड़े ठेकेदारों को। और इसमें जो पैसा होगा उसकी लूट में कौन कौन शामिल होगा? अधिकारी, कर्मचारी, सरकारी अधिकारी कर्मचारी होंगे, ठेकेदार होंगे, नेता होंगे, और ये सरकार में बैठे हुए लोग होंगे, ये बड़े बड़े बिजनेसमैन होंगे। तो केवल और केवल एक तरह से ये जनता को लूटने का एक नया तरीका है, नया ढंग है। और smart city से पहले मैं तो फिर यही कहूंगा कि smart city नहीं, हमें साफ सुथरे और जो जरूरी हैं उन सुविधाओं से लैस, उन सुविधाओं से युक्त हमें शहर चाहिए। अभी वही बना लीजिए, अगर वो बन जाए तो फिर smart city का सपना देखिए। और मेरी बात से जनता भी सहमत होगी, हमें smart city नहीं चाहिए, हमें साफ सुथरे शहर चाहिए, शिक्षा की जहां सही व्यवस्था हो, बिजली की जहां व्यवस्था हो, जहां पे सुरक्षा की व्यवस्था हो, पुलिस व्यवस्था सही तरीके से काम करती हो, लोगों की स्वास्थ्य सेवाएं अच्छी तरह से जहां काम करती हो वो उनको मिलें। हमें ऐसा शहर चाहिए, ऐसे city चाहिए, smart city हमें नहीं चाहिए। मोदी जी ऐसे सपने मत देखिए जिनसे देश का, देश की जनता का, उसके विकास का, उद्धार का कोई लेना देना ना हो। तो मैं जनता से यही कहूंगा, हर चीज को बहुत ईमानदारी से, बहुत उसकी गहराई में जाकर जांचिए, परखिए, इससे किसको फायदा हो रहा है और कितना फायदा हो रहा है और किसको नुकसान हो रहा है। अगर ठीक लगता है तभी, नहीं तो आने वाले 2019 में आपको याद रखना होगा, ये चार साल जैसे बीते हैं, आने वाला साल भी जैसे बीतेगा, आपको सही जवाब उसका देना है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।